इसका मुझे बहुत इंतजार था बाइक का कोगी मुझे लग रहा था कि इस बाइक में बहुत साधा अच्छे चेंज जाने वाले को भी काफी टाइम से पुरान डिजाइन चलता रहा था सो इस बाइक में के टीएम ने कंजीमर्स की सुनी और बहुत ही कमाल का काम कर दिया है इसका डिजाइन चेंज करके जो की ड्यूक टूफिटी ऐसा दिखता है अब सो लेट्स स्टार टॉक बाइक टूड़े इन दिस वीडियो सो गाइज अब जो ड्यूक टू हंड्रेड आती है 2020 बीएस सिक्स वेरियंट की कुछ इस तरीके से कमाल के उसके डिजाइन हो गया है और यहां पर आप देख सकते हैं बैजिक मिल जाती है हमें ड्यूक टू हंड्रेड लिखी हुई स्टार्ट करते हैं आगे से सो हमें कुछ इस तरीके के इसके वील्स मिल जाते हैं पहले ऐसे ही मिलते हैं डिस्क ब्रेक है टूल चानल अब इसके अंदर सबसे बढ़िया बात यह है और कलर मुझे परसनली वाइट थोड़ा ज़ादा अच्छा लग रहा है हुई देखने में हमें मिल जाते हैं यूए क्लस्टर नहीं है बात करते हैं इंडिकेटर की तो इंडिकेटर से ही मिल जाते हैं और जो इंस्टुमेंटल कंसोल है वह भी पहले जैसा ही मिलता है जैसे कि दूप 200 में पहले आता था काफी सारी इंफॉमिशन अबें देखना मिल जाती है तो बहुत यह अच्छा कुछ इस तरीके की अमेजिंग डिजाइन दिया है टैंक को बहुत ही बढ़िया तरीके से जैसे कि आपको ड्यूप 250 दूप 390 में देखने को मिलता है मुझे परस्नली ग्राफिक्स बहुत अच्छा लग रहे हैं बॉडी सिंपल सोबर नीट अं क्लीं ग्राफिक्स हैं वा करी है थोड़ी सी जादा बढ़ा दिये जो राइडर सीट उसकी पैडिंग हलकी सी जादा लग रही मुझे यह बहुत अची चीज़ है बिकॉस कमफोर्ट लेवल बढ़ जाता है बात करें एंजिन की तो इस सेम आज ऑफ और तो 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 त मिलता है split flame frame देखने को मिलता है जो की black और white design में है बहुत ही beautiful look दे रहा है और यहां पर एक छोड़ा सा orange में आपको KTM के बाजिंग देखने को मिल जाती है तो यह भी बहुत ही बढ़िया लग रहा है यहां मिल जाता है हमें grab bars और this is the tail light of the bike how this looks like the rear wheel है वह भी बहुत यहां मिल जाता है because this bike is now equipped with a dual channel EBS and जो underbelly exhaust है वो उसका design हलका सा कही नहीं थोड़ा दोड़ा बहुत change किया है in the BS6 vehicles because of some emission norms and some government norms कुछ इस तरह के complete bike दिख रही है अगर performance की बात करें Duke 200 की तो शुरू से बहुत ही बढ़िया रही है pocket friendly bike रही है हर किसी को बहुत अच्छी लगत इसकी power बहुत जादा भी नहीं है और बहुत कम भी नहीं है so अगर आप beginner हैं अगर आप biking start भी अचा रहे है so this can be the perfect bike for you अब बात करते हैं price की कि क्या है इस bike का price अब so अब यह bike आती है 2,00,000 रुपे on road के आसपास and बहुत ही कमाल का काम कर दिया है KTM इसका design change करके because look at this bike how this bike completely looks like it's really amazing और जो इंजे ने वो हमेशे से बहुत ही अच्छा परफॉर्म करता है KTM का जो Duke 200 का है मैंने Duke 200 सबसे जादा चला ही है सारी KTM की बात करें उन में से so I really love this bike and personal emotion भी जुड़ा है KTM Duke 200 से because यार काफी जादा अच्छी लगती है and काफी बढ़िया परफॉर्म करती है श this is the orange and black shade of the Duke 200 कुछ इस तरी के इसका design देखने को मिलता है ये भी काफी अच्छा है लेकिन ये थोड़ा सा बढ़कीला लग रहा है color तो मुझे personally थोड़े से एक toned down एक normal colors पसंद है so इसलिए मुझे ये white color बहुत पसंद लग रहा है and this bike is having a really nice design Duke 250 का आप design कह सकते हो इसके अ में launch किया है Duke 200 को इस बार and I was eagerly waiting for this bike to come here look at the design this bike is having nice now हमेशा से अच्छा ही performance रहा है से gear shifting बहुत स्मूध रही है 6-speed transmission के साथ आता है 199.199cc का engine capacity है so अच्छी बाइक है अगर आप स्टार्ट करना चा रहे है biking और आपको एक बहुत ही complete package value for money ktm bike चीए then you can just buy this ktm duke 200 really awesome and crazy बहुत ही बढ़िया लुगी है मुझे परसनली black white और orange का ज़े combination है बहुत ही perfect लग रहा है बाकी आपको अगर orange और black color वाली bike लेनी है so you can just buy this bike यह भी काफी अच्छा color दिया है color scheme काफी अच्छी आपको पास से दिखाता हूं the orange color is really nice और gloss texture है मतलब duke 250 औ मतलब इसमें आपको यहां पर glossy finish मिलेगी color के ऊपर and color is very nice paint scheme is very nice so guys that was just all about the ktm duke 200 the bs6 the 2020 the latest variant so guys आश की वीडियो में सरब इतना ही था so guys आपको एक बार exhaust note भी सुनायते हैं the bs6 ktm duke 200 का so let's start this bike and start the electricals and crank the motor फटा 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 स्टार्ट करते हैं सुनते हैं इस बाइक का अव सबसे फ़ले मैं आपको headlight दिखाजता हूं कुछ इस तरी के headlight cluster दिखेगा आपको halogen headlight and now let's hear the exhaust note of this bike man so guys उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगे कर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लोगे लाइक करवागे कही मत जाएगा मुझे comment section में जरूर बताइगा अपने thoughts की क्या ktm ने अच्छा किया design change करके या फिर क्या ktm के बारे में आपके thoughts आपकी favorite ktm bike कौनसी मुझे comment section में जरूर बताइगा और आपकी कोई भी कोईरी है regarding the ktm buke 200 bs6 so do comment in the comment section में जरूर दूंगा मुझे instagram पर फॉलो करना मत बूलिएगा यहां लिख किया रगा for latest updates and amazing bike stories आप महाँ पर मुझे DM करिए आपकी कोई भी कोईरी है आपको कुछ भी पूचना है कि किसी भी brand के बारे में किसी भी बाइक के बारे में सो अब मुझे महाँ कोईरी DM कर सकते हैं मैं आपकी कोईरी का अंसार जरूर दूंगा मिलते हैं आपस अगली वीडियो में चैनल को सब्सक्राइब करें करें काई मच जाएगा उस लाल बोटन को तोन मोड फोडो जो गन ग झाल बोटन को जो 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 ज